नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अधिक चावल खाने से आपको क्या-क्या नुकसान हो सकता है। इस वीडियो में हम इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे। कृपया करके आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करें तो किसी भी चीज़ का ज़रूरत से ज़्यादा सेवन किया जाए तो ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। और यहाँ बात कर रहे हैं हम चावल की भी अत्यधिक मात्रा में अगर आप सेवन करेंगे तो शरीर में कई सारे जो नुकसानदायक प्रभाव है वो देखने को मिल सकते हैं। बात करें तो चावल हमारे खाने के एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। कई बार इसके बिना हमारा खाना पूरा नहीं होता। कई बार हम इसको अलग अलग रूप से, चाहे कढ़ी चावल हो, दाल चावल हो, छोले चावल या राजमा चावल के रूप में खाते हैं और इससे प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट और मिनरल हमें प्राप्त होता है जो कि आसानी से पच जाता है और इससे हमारे शरीर को एनर्जी भी मिलती है और इसमें कई प्रकार के पोषक तत्व भी पाए जाते हैं जो कि कई बार लूज मोशन का शिकार जो है वो आपको बना सकते हैं। तो ये इसका साइड इफ़ेक्ट है एक। इसके आगे बात करें तो और भी कई सारी समस्याएं अगर इसका अत्यधिक मात्रा में सेवन किया जाए तो आपके शरीर में दिख सकती हैं। अत्यधिक मात्रा में चावल का सेवन करने से कई बार आपका शरीर जो है वो उसमें वज़न काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगता है, क्योंकि जो फाइबर और न्यूट्रिशन है वो ज़रूरत से ज़्यादा आपके शरीर में आ जाते हैं। ये भी माना जाता है कि चावल में ग्लाइसेमिक इंडेक्स की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है, यानी चावल खाने वाले व्यक्तियों को या वो व्यक्ति जो चावल ज़्यादा खाता है उसको डायबिटीज़ का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। इसके अलावा कुछ मेटाबॉलिक सिंड्रोम भी ज़्यादा चावल खाने वाले व्यक्तियों के शरीर में देखने को मिलता है, जहाँ पे उनका डाइजेशन प्रमुख रूप से प्रभावित होता है, जिसके कारण blood pressure, blood sugar, cholesterol और फैट आदि की समस्याएं ऐसे व्यक्तियों में बढ़ जाती हैं। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं जो अत्यधिक चावल खाने से आपके शरीर में हो सकती हैं। कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए।